हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में देखेंगे Laptop Motherboard या डेस्कटॉप Motherboard या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स में जो बोर्ड होता है लगा हुआ, उस बोर्ड के ऊपर जो component होते हैं जैसे कि कैपेसिटर, रजिस्टर, कॉइल, मॉसफेट या फिर आईसी, तो उनकी चेकिंग कैसे की जाती है, कैसे पता किया जाता है कि उसमें जो लगा हुआ component है वो ठीक है या ख़राब है। वोल्टेज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ component की। मतलब component को चेक कैसे करें कि वो component सही है या ख़राब। अगर सही होगा तो वोल्टेज तो पास करेगा, वोल्टेज तो बनाएगा। अगर वो ख़राब होगा तो वोल्टेज ना ही बनेगा ना ही वहाँ बनने देगा। ठीक है, तो हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि जो component लगा होता है वो कैसे पता करें कि वो सही है या ख़राब। ठीक है, तो लगभग जितने भी component हमारे laptop Motherboard में लगे होते हैं या डेस्कटॉप Motherboard में लगे होते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे, उन component को चेक करेंगे, ठीक है, टेस्ट करेंगे कि वो component ओके है या फॉल्टी है। तो मेरे पास Motherboard देख सकते हैं, तीन चार Motherboard है मेरे पास, लैपटॉप के Motherboard है सारे मेरे पास। ठीक है, तो इन laptop Motherboard में बहुत सारे component लगे हैं, देख सकते हो। स्क्रैप Motherboard है ये, स्क्रैप मतलब फॉल्टी बोर्ड है ये। तो बोर्ड तो फॉल्टी है लेकिन इसके ऊपर जो component लगे हैं वो सारे के सारे फॉल्टी तो नहीं होंगे, कुछ component फॉल्टी होंगे या फिर इसको जो ख़राब किया गया, मतलब इसको स्क्रैप जो बनाया गया, मे बी ये पीसीएच फॉल्टी होगा, है ना, या अंदर का जो ट्रैक है इंटरनेट ट्रैक ख़राब हो गया होगा, तो इसको स्क्रैप कर देते हैं जो कि रिपेयरिंग के लिए काम में आता है। ठीक है, मतलब इसके ऊपर से component निकाल के दूसरे बोर्ड पे लगाया जाता है जिसकी ज़रूरत होती है हमें। ठीक है, तो इस बोर्ड पे मेरे पास तीन चार बोर्ड है, मैं आपको किसी एक दो बोर्ड पे आपको दिखलाता हूँ मैंने कि component को कैसे पहचाना जाता है। पहले ये देख लो, या आप देख सकते हैं जितने भी ये, ये देख सकते हैं आप, आठ पिन का है ये टोटल, दिख रहा होगा आठ पिन आपको। ये देखिए, ये हमारा ये आठ पिन का है, या पिन काउंटिंग कहाँ है इसकी, यहाँ से है। यहाँ देख सकते हैं आप साइड में एक हल्का सा मार्क है, यहाँ आपको दिख रहा, दिखला रहा हूँ एक बार, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे मार्क, ये मार्क, ये पिन काउंटिंग की स्टार्टिंग है। और इसके ऊपर हल्का सा डॉट दिख रहा होगा आपको, ये ये काउंटिंग है कि हाँ यहाँ से पिन नंबर स्टार्ट हुआ है। तो टोटल आपको देख सकते हैं ये आठ पिन की आई है। ये आठ पिन का क्या है, आईसी है, मॉसफेट है, क्या है ये? तो ये हमारा है आईसी। तो आईसी की पहचान कैसे की हमने, तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर लिखा है U twenty five. U twenty five, U का मतलब होता है आईसी, मतलब यू आईसी का डिनोटिंग लेटर है। आईसी को पहचानने के लिए यू से हम आईसी पहचानते हैं, ठीक है। आईसी के पास आप देख सकते हैं छोटे-छोटे जो ब्राउन कलर के हैं, ये, ये वाले, ये वाले, ये सब, ये सब, ये हमारे हैं कैपेसिटर। तो कैपेसिटर का डिनोटिंग लेटर इसमें नहीं लिखा हुआ है ना, सिर्फ आईसी के लिए यू ट्वेंटी फाइव लिखा है। ट्वेंटी फाइव इसका प्लेसमेंट नंबर है, मतलब ये इस नंबर से ट्वेंटी फाइव है, ठीक है, प्लेसमेंट नंबर है ये, क्योंकि यू, यू पच्चीस आपको पूरे बोर्ड में कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको मिल जाएगा सी पच्चीस, सी का मतलब हो गया कैपेसिटर, उसका प्लेसमेंट नंबर पच्चीस है ना। तो सेम आईसी और सेम उसी नंबर आईसी का प्लेसमेंट नंबर दो जगह नहीं होता। यू पच्चीस है तो आपको पूरे बोर्ड में यू पच्चीस नहीं मिलेगा, आपको आर पच्चीस मिलेगा, आर का मतलब होता है रजिस्टर, पच्चीस मिलेगा, आपको सी पच्चीस मिलेगा, आपको पी क्यू पच्चीस मिलेगा, है ना, आपको डी पच्चीस मिलेगा, लेकिन यू पच्चीस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो पता चल गया बोर्ड में एक ही प्लेसमेंट होता है, एक ही नंबर का, ठीक है। उस तरह ये मैंने बता दिया आपको कैपेसिटर है, जो चारों तरफ दिख रहा होगा आपको कैपेसिटर, देख सकते हैं आप। और उसके बाद ये छोटा सा देख सकते हैं, ये क्या है, ये इसके ऊपर लिखा है क्यू फिफ्टी सिक्स, दिखलाता हूँ आपको, एक मिनट, कहाँ था, ये रहा, देखिए क्यू फिफ्टी सिक्स। तो ये कितने पिन का है, छः पिन का है। तो ये क्या है, ये हमारा है मॉसफेट। तो ये मॉसफेट डुअल मॉसफेट भी हो सकता है और सिंगल मॉसफेट भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि छः पिन का मॉसफेट आता है और छः पिन में दो मॉसफेट आते हैं, तीन तीन पिन के, जो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे क्यू फिफ्टी नाइन लिखा है, पिन कितने इसमें, एक दो तीन, इन्हीं इसी तरह का मॉसफेट इस छः पिन वाले मॉसफेट में होता है, दो, क्योंकि तीन एक हो गया, तीन दूसरा मॉसफेट हो गया, ठीक है। तो ये मॉसफेट मैंने क्यों बोला, क्योंकि क्यू की स्टार्टिंग मॉसफेट से होती है, मतलब डिनोटिंग लेटर मॉसफेट का क्या होता है, क्यू। तो ये मॉसफेट है मेरा, ये आठ पिन का मेरा आईसी था, ये आप सकते, देख सकते हैं इस कलर का कैपेसिटर आता है जो ब्राउन कलर का है, और ये आप देख सकते हैं यहाँ ब्लैक कलर का दिख रहा होगा आपको, मैं दिखलाता हूँ आपको, ये दिख रहा होगा ब्लैक कलर का, है ना, ये वाला, ये तो कैपेसिटर है ब्राउन कलर का, इसके ऊपर ये हमारा है रजिस्टर, ठीक है। रजिस्टर इसी तरह का दिखता है, ब्लैक कलर होती है, साइड से सिल्वर होता है इसमें, ये रजिस्टर है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, ये पांचों क्या है, तो इस वाले को देख रहा हूँ मैं तो लिखा है P Q forty nine. P Q forty nine का मतलब मॉसफेट, क्योंकि पी का मतलब होता है पावर, क्यू का डिनोटिंग लेटर होता है मॉसफेट का डिनोटिंग लेटर क्यू, मतलब पावर मॉसफेट है ये। फोर्टी नाइन इसका प्लेसमेंट नंबर है। आपको पी क्यू फोर्टी नाइन पूरे बोर्ड में कहीं नहीं मिलेगा, क्यू फोर्टी नाइन मिल जाएगा, क्योंकि क्यू फोर्टी नाइन अलग है और पी क्यू फोर्टी नाइन अलग है, है ना। तो ये मेरा मॉसफेट है, तो मॉसफेट आठ पिन का भी आता है। और आपको मैंने यहाँ दिखलाया, ये देख सकते हैं क्यू फिफ्टी नाइन क्यू करके हमारा मॉसफेट भी आता है, तो तीन टांग का मॉसफेट भी होता है, आठ पिन टांग का भी होता है। और यहाँ मैंने छः टांग का दिखलाया, सिंगल मॉसफेट भी छः टांग का होता है, डुअल मॉसफेट भी छः टांग का होता है। और इसी तरीके के आठ पिन का मॉसफेट भी है हमारे बोर्ड में, तो ये भी मॉसफेट था। और दूसरा वाला देख सकते हैं, यहाँ लिखा है पी क्यू फोर्टी सेवन, ये भी मॉसफेट है। इधर लिखा है पी क्यू फोर्टी सिक्स, ये भी मॉसफेट है। पी क्यू अड़तालीस, ये भी मॉसफेट है। इसके बगल में मैं ये देख रहा हूँ तो यहाँ लिखा है यू ट्वेंटी सिक्स, तो यू ट्वेंटी सिक्स हमारा आई सी है। क्या है? आई सी, ठीक है। ये मॉसफेट नहीं है, ये आई सी है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये दो डी चौदह और यहाँ लिखा है डी, यहाँ से कटा हुआ है सोलह, तो डी चौदह डी सोलह मतलब होता है हमारा डायोड, ठीक है। क्या होता है? डायोड। डायोड का डिनोटिंग लेटर होता है डी। तो डायोड की पहचान कैसे करनी है बोर्ड में, जहाँ पे डी से लिखा हुआ हो और जो उसका रोल नंबर है चौदह पंद्रह सोलह, ये इसका प्लेसमेंट नंबर है, ठीक है। लेकिन डायोड का डिनोटिंग, डिनोटिंग लेटर डी होता है और तीन पिन का डायोड भी होता है बोर्ड में लगा हुआ, ठीक है। आपको और भी दिखलाता हूँ मैं डायोड, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा है पी डी वन, लाल कलर में है ये, तो पावर डायोड वन इसका प्लेसमेंट नंबर है। तो ये इस तरह का भी डायोड हमारे बोर्ड में आता है, ठीक है। तो ये भी डायोड है हमारा। और ये देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, पी क्यू, यहाँ मैं एक मिनट, पी क्यू छप्पन तिरसठ उनसठ पैंसठ, तो ये सारे क्या हैं, मॉसफेट और ट्रांजिस्टर, क्योंकि ट्रांजिस्टर का डिनोटिंग लेटर भी पी क्यू होता है या क्यू होता है।
तीन पिन वाले में आप ट्रांजिस्टर को पता नहीं कर सकते कि वो ट्रांजिस्टर है या मॉसफेट, लेकिन होता दो ही है, ट्रांजिस्टर होगा या मॉसफेट होगा। तो वो पता कैसे करना है, तो तीन पिन वाले में आप देख सकते हैं, ये वाला देख सकते हैं आप, ये वाला और ये वाला साइज़ में बड़ा है ये, और ये छोटा है। तीन पिन वाले में ये भी पी क्यू तिरसठ है, ये भी क्यू से स्टार्ट है, तो ये भी मॉसफेट, ये भी मॉसफेट, लेकिन दोनों में कोई एक ट्रांजिस्टर है। तो ट्रांजिस्टर होता है हमारा छोटा, देख सकते हैं आप साइज़ में ये बड़ा है और ये छोटा है। डिनोटिंग लेटर वही है, क्यू से स्टार्ट है, पी क्यू से स्टार्ट है। तो जो छोटा होता है वो ट्रांजिस्टर होता है, जो बड़े साइज़ में होता है वो मॉसफेट होता है, ठीक है। तो ये देख लिया हमने बोर्ड में लगा हुआ है। और ये देख सकते हैं ये क्या लगा है हमारा, टोटल पाँच पिन का दिख रहा होगा आपको ये, एक दो तीन, यहाँ चार पाँच, तो पाँच पिन का क्या है ये, ये इसका डिनोटिंग लेटर देख सकते हैं आप, यू एट लिखा हुआ है। तो यू एट से हमने समझा था आई सी, ठीक है। तो ये आई सी की तरह ही होता है, इसको कहते हैं गेट्स, लॉजिक गेट्स। अगर आपने बोर्ड में पढ़ा है या कभी सुना है कि बोर्ड में लॉजिक गेट्स भी होते हैं, तो ये हमारा गेट्स है, ठीक है। बोर्ड में गेट्स होते हैं, ये देख सकते हैं पाँच पिन का ही होता है गेट। अगर आप बोर्ड में कहीं भी पाँच पिन का देख रहे हो तो वो एटी नाइन्टी परसेंट कोई गेट है। गेट कई तरह के होते हैं, AND gate, NAND gate, NOT gate और गेट, तो इनमें से ये कोई एक गेट है, ठीक है। तो इसके साइड में आप देख सकते हैं ये जो कि काफ़ी एक दो तीन चार पाँच छः सात चौदह सोलह चौदह पिन या सोलह पिन का है। इसका डिनोटिंग लेटर देख सकते हैं P U nine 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 triple nine है। ये एक आई सी है, इसका प्लेसमेंट नंबर नौ सौ निन्यानवे है, पी you means आई सी, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये छोटे छोटे रजिस्टर ब्लैक कलर के, ब्लैक कलर के ये सारे रजिस्टर हैं, ठीक है। तो ये रजिस्टर है, ये क्यू सिक्सटी फाइव मॉसफेट है, मे बी डुअल मॉसफेट है ये, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जिसके ऊपर लिखा है पी एल थर्टी नाइन, तो ये क्या है, ये ब्लैक बॉडी है और साइड में सिल्वर है। ये साइज़ में बड़ा है, ये जितने भी आप देख रहे हैं ये साइड में ये छोटे छोटे साइज़ का ब्लैक है, सिल्वर लाइन है, तो ये रजिस्टर है। और आप जब इसको देखते हो ये हमारा कॉइल है। कॉइल का डिनोटिंग लेटर क्या होता है, पी एल या फिर एल, ठीक है। तो ये हमारा कॉइल होता है, यस, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं ये मेरा, एक मिनट, ये हमारा कॉइल है। कॉइल का डिनोटिंग लेटर मैंने आपको दिखला दिया पी एल थर्टी नाइन, जो कि एल से स्टार्ट होगा या पी से। पावर को आप छोड़ सकते हो, पी का मतलब आप पी को अगर छोड़ भी दोगे तो एल का मतलब होता है कॉइल, ठीक है। आपको जैसे पी क्यू दिखलाया था, क्यू का मॉस मतलब होता है मॉसफेट या ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो इस तरह से पी को आप छोड़ के, पी की मतलब होता है पावर, ठीक है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं।
तो इस तरह से हमने क्या देखा, एल मतलब कॉइल देख लिया हमने, कॉइल इस तरह का होता है। ये एस एम डी कॉइल है, ठीक है। एक ये कॉइल देख सकते हैं आप, यहाँ पे लगा हुआ है, ये मैं दिखलाता हूँ आपको, यहाँ पे देख सकते हैं कॉइल, ये पी एल ट्वेंटी थ्री है, ये वाला कॉइल, ये वाला पी एल ट्वेंटी थ्री। इसके बाद ये साइड में मॉसफेट है, देख सकते हैं, ये भी इस तरह का मॉसफेट आता है। इसके अंदर भी आठ पिन है, एक दो तीन चार और इधर चार है, आठ पिन है। इसका denoting letter P Q thirty nine है, तो ये मॉसफेट हो गया। ये दोनों कैपेसिटर हो गए, एस एम डी कैपेसिटर, और ये दोनों भी मॉसफेट है, देख सकते हैं पी क्यू चालीस, पी क्यू इकतालीस। और ये जो आप देख रहे हैं बड़ा सा, ये ये हमारा है आई सी, यहाँ पे लिखा है पी यू वन, देखिए दिख रहा होगा आपको, सॉरी पी यू ट्वेल्व है ये, पी यू ट्वेल्व ये हमारी आई सी है, ठीक है। तो आई सी के बगल में आप देख सकते हैं यहाँ पे सीधे ही पूरे रजिस्टर हैं, और यहाँ पे रजिस्टर कैपेसिटर मिले हुए हैं, यहाँ पे भी रजिस्टर और कैपेसिटर, ये देख सकते हैं, ये जिसके ऊपर ज़ीरो ज़ीरो लिखा हुआ है, कुछ कोडिंग लिखी हुई है, तो ये हमारा रजिस्टर है। रजिस्टर के ऊपर कुछ कोड भी होता है, ठीक है। लेकिन आप देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर है, रजिस्टर है, किसी का भी डिनोटिंग लेटर नहीं लिखा हुआ है बोर्ड में। तो ऐसे बहुत सारे बोर्ड हैं जिसमें रजिस्टर के, कैपेसिटर के डिनोटिंग लेटर नहीं होते, तो हमें उसको identify करना पड़ता है कलर से। तो मैं आपको वही चीज़ बता रहा हूँ कि आप पूरे बोर्ड में लगे हुए सारे component को ईजी तरीके से पहचान सकें, ठीक है। तो कैपेसिटर है, ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये कौन सा था, ये वाले, ये कैपेसिटर, ये बीच में वाइट वाइट कैपेसिटर है ये भी, और जो ब्लैक है वो रजिस्टर है, ये भी कैपेसिटर है, यहाँ पे ये भी कैपेसिटर है, ये सारे कैपेसिटर, ये रजिस्टर है, और ये कॉइल है, ये कॉइल कैपेसिटर, ये you to कितने पिन का है, पाँच पिन का, तो पाँच पिन का क्या आता है, लॉजिक गेट, तो ये हमारा वही है। और ये देख सकते हैं पी क्यू तिहत्तर, पी क्यू चौहत्तर मॉसफेट है। और ये देखिए क्या है, ये हमारा कैपेसिटर है। तो इसका डिनोटिंग लेटर मैं आपको दिखलाता हूँ, होता है क्या डिनोटिंग लेटर इसका, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, लाइट नहीं है इसमें, एक मिनट, यहाँ पे दिख रहा है आपको C one two one. C का मतलब होता है कैपेसिटर, कैपेसिटर का डिनोटिंग लेटर सी है, और वन टू वन इसका प्लेसमेंट नंबर है, तो कैपेसिटर होता है ये। ये कैपेसिटर होता है पोलर, जिसके अंदर ये पॉजिटिव होता है एक साइड, एक साइड नेगेटिव होता है। और ये जो छोटे वाले दोनों कैपेसिटर देख रहे हो आप, इन दोनों में कोई भी पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता, ठीक है। ये इस वाले कैपेसिटर में पॉजिटिव नेगेटिव होता है। अगर आप इसको निकाल के दूसरा लगाते हो और आप भूल चुके कि ये कैसे लगा था, तो आप कैसे भी लगा सकते हो इसको, चाहे इसका इधर इधर का इधर कर सकते हो। लेकिन अगर ये कैपेसिटर आप निकालते हो तो आपने जैसे निकाला है वैसे ही उस कैपे-, दूसरे कैपेसिटर को लगाना है, ठीक है। अगर इधर प्लस है तो इधर प्लस होना चाहिए, इधर माइनस है तो इधर माइनस होना चाहिए। अगर आपने इसको उल्टा लगा दिया तो काम नहीं करेगा, ठीक है। उस लाइन में मे बी वोल्टेज ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो ये हो जाता है, इसका याद रखना पोलैरिटी कैपेसिटर इसके अंदर पॉजिटिव नेगेटिव होता है। और यहाँ पे मैं ये देख सकते हैं आप, एक ये है यू ट्वेंटी फोर, तो समझ गए आप, यू आई सी है ये। और एक ये है Q thirty one, Q thirty one मतलब मॉसफेट है ये, मे बी डुअल मॉसफेट होगा या सिंगल मॉसफेट होगा, ठीक है। तो इजी वे से बता रहा हूँ मैं आपको। यहाँ पे ये देख सकते हैं क्या है, R P one, R P one, R का मतलब हो गया रजिस्टर, पी का पावर, पावर रजिस्टर हैंगे। और ये रजिस्टर देख सकते हैं, चारों रजिस्टर एक साथ कंबाइन है, है ना, एक के साथ एक जुड़े हुए हैं, तो इसको कहते हैं नेटवर्क रजिस्टर। ये होता है हमारा नेटवर्क रजिस्टर, ठीक है। जितनी एक तो कितना ये नेटवर्क रजिस्टर है, इस रजिस्टर के अंदर चार रजिस्टर लगे हुए हैं, चारों रजिस्टर अलग-अलग है, ठीक है। इन रजिस्टर के अंदर क्या होती है, वैल्यू होती है, ओम्स होता है इसके अंदर, इम्पीडेंस होता है अकॉर्डिंग टू रजिस्टर की वैल्यू, ठीक है। तो ये आपस में सारे कनेक्टेड नहीं होते हैं, सिंगल सिंगल होते हैं ये, तो इसको नेटवर्क रजिस्टर कहा जाता है। रजिस्टर का डिनोटिंग लेटर आर से होता है। अब उसके नीचे देख सकते हैं आप डी टू, तो मैंने आपको बताया डी का मतलब होता है डायोड, तो डायोड इस तरह का भी होता है। ये जो हल्का सा मार्क देख रहे हैं आप, ये होता है हमारा डायोड का एनोड, दूसरा साइड होता है कैथोड, कह सकते हो पॉजिटिव एंड नेगेटिव, ठीक है। इस डायोड के अंदर डायोड के ऊपर मार्क होता है जो कि एनोड होता है, एक साइड कैथोड होता है, मतलब एनोड के अंदर जो दो पिन है, इन दोनों पिनों का नाम होता है एनोड एंड कैथोड, ठीक है। तो इसको जैसे आपने निकाला वैसे ही लगाना है। ये आप साइड में देख सकते हैं यू सिक्स एक आई सी है, क्यू नाइन मॉसफेट है, क्यू टू मॉसफेट है, साइज़ में बड़ा है, ठीक है। ये कैपेसिटर है, ये छोटे छोटे दो रजिस्टर हैं, यहाँ पे ये लाइन से सारे के सारे रजिस्टर लगे हुए हैं बोर्ड में, ठीक है। यहाँ पे क्यू ट्वेल्व नहीं लगा हुआ है। ये कैपेसिटर, कैपेसिटर, रजिस्टर, ये डी फोर डायोड, ये देख सकते हैं आप रजिस्टर, क्यू सेवन में भी ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, डायोड, है ना, ठीक है। तो इस तरीके से हम component को आसानी से बोर्ड में पहचान सकते हैं, इससे ज़्यादा component नहीं होता बोर्ड में, ठीक है।
दूसरे बोर्ड में देख लेते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये हमारा यू ई ट्वेंटी फोर, उल्टा दिख रहा होगा आपको, यू ई ट्वेंटी फोर, ये भी हमारा आई सी है। है तो ये बायोस, लैपटॉप के अंदर का बायोस है, लेकिन यू से आईसी को हम डिनोट करते हैं तो बायोस भी एक तरह का आईसी है। ये देख सकते हैं आप, ये बहुत ज़्यादा पिन है इसके अंदर। ये हमारा होता है आईओ, पूरे लैपटॉप में एक आईओ ज़रूर होता है, ठीक है, इनपुट आउटपुट, जिसका एस आई ओ भी कह सकते हो आप। तो एस आई ओ के अंदर 128 पिन होती है, तो आप गिनती करोगे तो 128 मिलेगा। आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ लिखा भी हुआ है 128, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट है पिन नंबर वन, देख सकते हैं ये ट्रायंगल का निशान है, यहाँ पिन नंबर वन से स्टार्ट ऐसे करके ऐसे स्टार्ट होकर यहाँ पे।